Hey guys, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? आज मैं लेके आई हूँ आपके लिए एक ज़बरदस्त हैक। जैसे कि आप लोगों को पता ही है कि जो लेडीज़ की चूड़ियाँ कड़े होते हैं काफ़ी महंगे आते हैं और जब उनके नग निकल जाते हैं यानी डायमंड्स निकल जाते हैं तो वो किसी काम के नहीं रहते, पहनने में भी अच्छे नहीं लगते और एक दो नगों की वजह से हमें जो है उसको रिटायर करना पड़ता है और फिर वही 400-500 के न्यू कड़े लेने पड़ते हैं, कंगन लेने पड़ते हैं। तो इसी का ये आज मैं आपको हैक बताने वाली हूँ। ये आपको तीन कड़े दिख रहे होंगे जिसमें से एक मैंने जो है पहले ही यूज़ किया था, उसको ट्राई किया था देखने के लिए कि हैक काम करता है कि नहीं करता, बट कर गया। तो अब इन तीन पे मैं आपको करके दिखाऊंगी कि कैसे इन तीन जो इनके नग निकले हुए बीच बीच में से जैसे कि आप देख सकते हो कोई शाइन नहीं है, कुछ नहीं है, तो शाइन कैसे आती है। तो मैंने ये आप ग्लू देख रहे हो, ये ग्लिटर ग्लू है, जो जिनके घर में बच्चे को तो पता ही होगा कि ग्लिटर ग्लू क्या होती है। ये पंद्रह रुपये का पंद्रह रुपये की ट्यूब आती है, I think ten वाली भी आती है। तो इसको मैंने मंगाया और दस पंद्रह रुपये के दस पंद्रह रुपये से इसके जो कड़े का लुक है काफ़ी चेंज हो जाएगा। तो वो मैं आपको दिखाती हूँ कैसे करना है। ये आपने ट्यूब लेनी है ग्लिटर ग्लू वाली और एक कॉटन बड लेना है। मैंने कॉटन बड लिया था, तो कॉटन बड की मदद से मैंने पूरे जो ये कड़े हैं इनके ऊपर पूरे में जहाँ जहाँ नग निकले हुए हैं, डायमंड निकले हैं, वहाँ नहीं लगानी है, पूरे में ही आपको इसको स्प्रेड करना है। और इसको जो है मैं एक हाथ से वीडियो बना रही थी और एक हाथ से शूट सॉरी ये काम कर रही थी, तो थोड़े से वीडियो आपको क्लियर नहीं दिखेगी या ऊपर नीचे दिख सकती है। तो अभी मैंने इसके ऊपर रख के ट्राई करने की कोशिश की थी लेकिन नहीं हो पा रहा था, तो मैंने फिर वीडियो बंद करके फिर मैंने ये किया था। और आप देख सकते हो जैसे कि वीडियो के अंदर कि मैं सिर्फ जहाँ डायमंड निकले वहाँ नहीं लगा रही हूँ, पूरे पे ही लगा रही हूँ ग्लिटर ग्लू। इससे क्या होगा कि जहाँ जहाँ डायमंड निकले वो जगह भी फिल हो जाएगी और जहाँ जहाँ डायमंड लगे हुए हैं वो जगह अलग नहीं लगेगी और जहाँ डायमंड निकले हुए हैं वो जगह अलग नहीं लगेगी, क्योंकि फिर थोड़ा सा डिफरेंस आपको पता है कि आ जाएगा, क्योंकि डायमंड का कलर और ग्लिटर ग्लू का कलर थोड़ा सा डिफरेंट होता है, वो ग्लिटर ग्लू गोल्डन होता है। तो इसलिए आपको पूरे में ही स्प्रेड करना है, अच्छे से स्प्रेड करना है। और फिर आपको इसको थोड़ी देर थोड़ी देर के जितनी देर इसको सूखने में टाइम लगता है उतनी देर आप इसको आपने इसको सुखाने के लिए छोड़ देना है। और इसके बाद लुक देखिए, आप पहले वाला जाके देखिए और अब ये अच्छे से सूखा भी नहीं था एक्चुअली में ये, और आप बिलीव नहीं करोगे कि ये मैंने अपने करवा चौथ पे पहने थे। करवा चौथ से एक दिन पहले मैंने जब इसको निकाला, मैंने देखा इसके डायमंड्स तो निकले हुए हैं और काफ़ी ज़्यादा निकले थे, मतलब पहने पे बिल्कुल भद्दा लग रहा था क्योंकि चूड़ियों के बीच बीच में ये कड़े मतलब दिख रहे थे डायमंड निकले हुए। तो ये एक दिन पहले मैंने ये हैक किया और ये मेरा खुद का ही आइडिया था, मैंने कहीं से देखा नहीं था। और इसको फिर मैंने करवा चौथ पे भी डाला, अगर फ़ोटो होगी तो यहाँ पे मैं आ, लगा दूँगी कड़ों की कि मैंने इसको पहना था कि नहीं पहना था, ये सिर्फ वीडियो के लिए नहीं है। और वाकई में ही वीडियो में इतना क्लियर पता नहीं लग रहा, वाकई में ही ये बहुत प्रीटी लग रहे थे और लग नहीं रहा था कि ये पुरानी है। तो गाइस आपको I hope ये हैक पसंद आया होगा। अगर आया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। तो मिलते हैं ऐसे ही किसी और वीडियो के साथ। Till then bye bye.